नमस्कार दोस्तों, YouTube channel ICT academy में आप लोग का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम आप लोग को बताएंगे कि आप लोग नेशनल स्कॉलरशिप में कैसे अपना नंबर को अपडेट करेंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, बहुत सारे स्टूडेंट के साथ ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है कि वो कौन सा नंबर के साथ रजिस्ट्रेशन कर रहा है उसमें वो नंबर नहीं मालूम है, या फिर बहुत सारा मोबाइल में ओटीपी नहीं आ रहा तो वो नंबर को अपडेट करना चाहता है। तो आज की इस वीडियो में आप लोग को कंप्लीट डिटेल्स में बताऊंगा, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस में National Scholarship Portal में कैसे Mobile Number update किया जाता है। अगर आप फर्स्ट टाइम न्यू रजिस्ट्रेशन कर रहे हो उसका भी प्रोसेस बताऊंगा, और अगर आपका रिन्यूअल है, कोई भी ईयर में आप पहले अगर स्कॉलरशिप अप्लाई किए थे और अभी आपको रिन्यूअल करना है, लेकिन जो ओल्ड नंबर था वो अगर आपको नहीं भी पता है तो भी मैं आप लोग को इस वीडियो में डिटेल्स में बताऊंगा कैसे आप लोग बहुत ही आसानी से अपना मोबाइल नंबर को अपडेट कर सकते हैं। तो अगर आप लोग को ओटीपी प्रॉब्लम हो रहा, लॉगिन प्रॉब्लम हो रहा, मोबाइल पे मैसेज वगैरह नहीं आ रहा, मोबाइल नंबर को अगर अपडेट करना है और आपका ओल्ड डिटेल्स को भी अगर जानना है तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिए, मैं आप लोगों को सारा प्रोसेस बता दे रहा हूँ। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले अगर चैनल पर पहली बार आए अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो नेशनल स्कॉलरशिप रिलेटेड वीडियो हमेशा पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए, ताकि कोई भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिल जाए। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। देख पा रही है नेशनल स्कॉलरशिप का ऑफिशियल वेबसाइट हो गया। ऐसे में बहुत सारा स्टूडेंट, पहले मैं बात करता हूँ ऐसा स्टूडेंट जो पहली बार न्यू रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं और अपना मोबाइल नंबर नहीं मालूम है, या फिर जो नंबर डाले उस पर ओटीपी ही नहीं जा रहा। अभी हम रजिस्ट्रेशन करने का तो रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं और हम लोग का ओटीपी नहीं आता तो क्या करेंगे। उसके बाद मैं आप लोग को बताऊं, जो स्टूडेंट अभी रिन्यूअल करना चाहते हैं और मोबाइल नंबर को अगर अपडेट करना है, रिन्यूअल नहीं कर पा रहा, रिन्यूअल में लॉगिन नहीं हो पा रहा क्योंकि मोबाइल पर ओटीपी अगर नहीं आ रहा, तो मैं रिन्यूअल वाले का भी बताऊंगा रिन्यूअल स्टूडेंट कैसे अपना नंबर को, नया नंबर को अपडेट करेंगे। ओल्ड डिटेल्स को, मतलब ओल्ड में जो नंबर था वो अपडेट होकर नया नंबर जो अभी फिल करेंगे वो आपका अपडेट हो जाएगा। ठीक है, तो क्या प्रोसेस है चलिए बताता हूँ। पहले मैं न्यू स्टूडेंट का बता रहा हूँ। ऐसा स्टूडेंट जो यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं लेकिन यहाँ पर जो नंबर फिल करते हैं वो नंबर गलत फिल हो जाता है, या फिर जो नंबर फिल किए वो सही भी है लेकिन वो नंबर पे ओटीपी नहीं आ रहा, तो रजिस्ट्रेशन तो हो जाएगा। अभी हम लोग का नंबर कहाँ से मिलेगा और कहाँ से हम जो ओल्ड नंबर डाले उसको अपडेट करना। जैसे कि मैं अपना रजिस्ट्रेशन अभी कर लिया, हमको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर भी मिल गया, लेकिन हमको रजिस्ट्रेशन नंबर तो मिल गया, अभी मेरा मोबाइल पे अभी ओटीपी भी नहीं आया, मेरे मोबाइल पे रजिस्ट्रेशन नंबर भी नहीं आया और पासवर्ड भी नहीं आया। अभी हमको कैसे लॉगिन करना है? जो स्टूडेंट न्यू रजिस्ट्रेशन करेंगे, कोई भी सेशन में न्यू रजिस्ट्रेशन करने के बाद अगर आपका मोबाइल नंबर अभी गलती भी हो जाता तो भी कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, अभी क्या करेंगे हम लोग सिंपल सा कंटिन्यू करेंगे। अभी मेरा मोबाइल पे देखिए ना मैसेज आया ना ओटीपी आया, मैंने जानबूझ के ही मोबाइल नंबर गलती फिल कर दिया था। ठीक है, अभी हम यहाँ पर मेरा जो रजिस्ट्रेशन नंबर आया उसको हम यहाँ पर फिल करते हैं।
फिल करने के बाद आपको सिंपल सा यहाँ पर फिल करना है जो आप अपना डेट ऑफ बर्थ को फिल किए थे उसको, ठीक है। आपका डेट ऑफ बर्थ तो याद रहेगा ही, मोबाइल नंबर छोड़िए, गलती भी फिल कर दिए कोई भी दिक्कत नहीं, लेकिन आपका जो आप डेट ऑफ बर्थ अभी रजिस्ट्रेशन करते टाइम फिल किए तो वो डेट ऑफ बर्थ को स्लैश के साथ लगाना, मतलब हम डाले थे जैसे प-, पंद्रह, फिर इस स्लैश को भी डालना, फिर आपको मंथ लेना है, फिर ठीक है, उसके बाद फिर इस स्लैश को भी डालना, उसके बाद आपको अपना ईयर को सही सही फिल करना है, जिस प्रकार का मैं आप लोग को दिखा दे रहा हूँ इस प्रकार आप लोग को सही सही फिल करना। फिल करने के बाद देख पा रहा है अभी मेरा मोबाइल पे अभी ओटीपी भी जाएगा, देख पा रहे हैं। लॉगिन करेंगे तो लॉगिन करने के बाद आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर मेरे मोबाइल पे भी ओटीपी आ गया। अभी मेरा नंबर ही गलत हो गया था, ठीक है, जो नंबर डाले तो वो गलत डाल दिए थे, ये पर गलत हो गया था। यहीं पर ऑप्शन है देख पा रहे हैं कंफर्म ओटीपी, ओटीपी जाएगा तो रिसेंड ओटीपी नहीं आ रहा तो, और चेंज नंबर मतलब बाय मिस्टेक अगर आप गलती नंबर फिल किए तो, तो हम गलती नंबर ही फिल किए थे, मेरा नंबर पे उस किसका नंबर उस पर ओटीपी जा रहा है। अभी यहाँ से चेंज नंबर करेंगे और चेंज नंबर करके हम अपना नंबर को यहाँ पर फिल कर देंगे। अपना नंबर यहाँ पर फिल कर दिए। अभी अपना नंबर फिल करके जैसे अपडेट करेंगे, यहाँ पर देख पा रहे जैसे अपडेट एंड सेंड ओटीपी करेंगे तो जो नंबर अभी हम फिल किए यहाँ पर उस पर अभी ओटीपी चला गया, ठीक है। तो अभी वो ओटीपी देख के हम फिल कर सकते हैं। मान के चलो उस नंबर पे भी ओटीपी नहीं जा रहा तो रिसेंड ओटीपी करेंगे, ठीक है। उस पर भी नहीं जा रहा तो और अगर कोई नंबर है तो फिर यहाँ पर चेंज नंबर में क्लिक करेंगे, फिर हम लोग अपना नंबर को और दूसरा नंबर को यहाँ पर फिल करेंगे, दूसरा नंबर पे यहाँ पर अपडेट एंड ओटीपी करेंगे। अब देखेंगे कि ये नंबर पे ओटीपी आया कि नहीं। अगर इस नंबर पे जो अभी अपडेट किया उसमें ना अगर ओटीपी आ गया तो यही नंबर हम लोग अपना इसमें एनएसपी में रख लेंगे। तो ये था न्यू रजिस्ट्रेशन जो स्टूडेंट कर रहा है और मोबाइल नंबर बाय मिस्टेक गलती हो गया, वो लोग बहुत ही आसानी से अपना ओटीपी मतलब अपना मोबाइल नंबर को चेंज कर सकता है। सिवाय आपको लॉगिन के टाइम अपना डेट ऑफ बर्थ को फुल्ली लिखना होगा। आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ पहले डेट होगा, फिर स्लैश, फिर मंथ पूरा जीरो वन, अगर जनवरी तो जीरो वन, दिसंबर तो वन टू, इस तरह करके फिर स्लैश, फिर आपका पूरा ईयर इस तरह फिल करना रहेगा, ठीक है। अभी मैं आता हूँ रिन्यूअल का। ऐसा स्टूडेंट अप्लाई फॉर रिन्यूअल देख पा रहे हैं, ऐसा स्टूडेंट जो रिन्यूअल करना चाहते हैं और जो पिछले साल का मोबाइल था वो पता भी नहीं है और पिछले साल का जो नंबर है वो बंद भी है, उस पर ओटीपी नहीं आ रहा। अभी हम लोग को यहाँ पर रिकवर पासवर्ड करना है। तो जैसे रिकवर पासवर्ड करेंगे तो अगर हम लोग यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर को फिल करके कैप्चा फिल करेंगे तो मेरा ओटीपी जाएगा, ठीक है। तो ऐसा ओटीपी जाएगा तो अभी मेरे पास ओल्ड नंबर चालू भी नहीं है और हमको ओल्ड नंबर मालूम भी नहीं है, तो क्या करेंगे, यहाँ पर देख पा रहे हैं अपडेट मोबाइल नंबर पे क्लिक करेंगे, ठीक है। अपडेट मोबाइल नंबर पे क्लिक करने से क्या होगा ना, आपको सामने कुछ डिटेल्स यहाँ पर आ रहा है, ये आपको सिर्फ फिल करना। फिल करने के बाद वेरीफाई एंड कंटिन्यू करना। देख पा रहे हैं सिर्फ मांगा application ID, application name, Mother's name, date of birth, old mobile number, आपको सिर्फ ओल्ड मोबाइल नंबर देना है, ठीक है। ओल्ड मोबाइल नंबर जो पिछले बार एप्लीकेशन फॉर्म NSP का मिला है आपके सामने, आपके पास जो है उस पर मिल जाएगा। अगर मान के चले बाय चांस आपके सामने एप्लीकेशन नंबर है और डेट ऑफ बर्थ है, बाकी और कुछ भी डिटेल्स नहीं है, ठीक है, आपका नाम तो होगा ही, बाकी कुछ भी डिटेल्स अगर नहीं है, mother's name, old number, bank account, IFSC code, तो कमेंट कर दीजिएगा या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे मैं एक मोबाइल नंबर दे दिया हूँ, सिर्फ आपको व्हाट्सअप करना है, जिसका लास्ट में फोर सेवन है। फोर सेवन में डिस्क्रिप्शन पे नहीं लिखूंगा, आप लोग इस वीडियो पे मेरे मेरे वॉइस से सुन लीजिए कि लास्ट में फोर सेवन रहेगा, बाकी आठ डिजिट आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे रहेगा, उस पर आपको उस मोबाइल नंबर पे आपको व्हाट्सअप करना है, ठीक है। जैसे आप व्हाट्सअप करेंगे कि ओल्ड डिटेल्स चाहिए तो आप अपना एप्लीकेशन आईडी और डेट ऑफ बर्थ को सेंड करेंगे, उसके बाद उससे आप बात कर लीजिएगा क्या मैटर है, मतलब आपका मदर्स नेम, ओल्ड नंबर सब कुछ आपको बता देगा, आपको सिर्फ व्हाट्सअप में बताना, ठीक है। और जिसके पास अगर एप्लीकेशन आईडी, एप्लीकेशन आपका नाम, mother's name, date of birth, old number, bank account, IFSC code अगर आपके पास है तो इसको फिल करेंगे और इस कैप्चा को डाल के जैसे वेरीफाई एंड कंटिन्यू करेंगे, आपके पास आपका डाटा वेरीफाई होगा। दो बार आपसे आपका नया नंबर पूछा जाएगा तो वही नंबर को फिल करेंगे जो पुराना मतलब ओल्ड नहीं था, ठीक है, मतलब आपको न्यू नंबर डालना है तो आप नया नंबर को ही फिल करेंगे जो आपके पास आपका रहेगा, आपके घर का है, ठीक है। वो नंबर को दो बार फिल करेंगे, कंफर्म करेंगे तो आपको नया नंबर पे ओटीपी आएगा, फिर उस ओटीपी को डाल के जैसे वेरीफाई करेंगे आपका जो ओल्ड नंबर है वो सक्सेसफुली अपडेट हो जाएगा। जब ग्रीन कलर दिखेगा सक्सेसफुली अपडेट हो जाएगा। दोबारा आपका NSP में आना है, लॉगिन पे रिन्यूअल पे जाना है, रिन्यूअल पे जाने के बाद रिकवर पासवर्ड करना। रिकवर पासवर्ड करने के बाद जैसे आप एप्लीकेशन नंबर में अपना एप्लीकेशन नंबर को डालेंगे, कैप्चा को डाल के नेक्स्ट करेंगे तो आपका जो अभी नया नंबर फिल किया उस नंबर पे ओटीपी आना चालू हो जाएगा। फिर ओटीपी जाएगा, ओटीपी को आप वेरीफाई करेंगे तो आपके मोबाइल पे ही मैसेज चला जाएगा जो कि आपका डेट ऑफ बर्थ ही आपका पासवर्ड होगा। तो इस तरह करके आप लोग रिन्यूअल का भी अपना मोबाइल नंबर बहुत ही आसानी से अपडेट कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर दीजिए, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए नेशनल स्कॉलरशिप रिलेटेड वीडियो हमेशा पाने के लिए।